तक हमारे साथ अभी जूर चुके हैं मैं अपना पड़्चे दे दू मेरा नाम अधित कुमार है और आप हमें अभी जकाज भारत के फेस्बुक पेज़ पर हमें आप देख सकते हैं अभी हमारे साथ भारत किसान अंगोरन के मुद्धे पर CPI MN भाजपा माले के नेता युकि अभी कुछ दिन पूर में ही छे महीने खिसान आंदो मिल परमी जन दोनो पुड़े हो छुग है किसान अंदोनन पुड़े धारत की मीज़ा के साथ था अंतराष्य का अंतराश्ची मेडिया का भी इसमें बहुत बार योग दान रहा है लोग ने देखा किसान अंदोरन को आपको करता हूं कि आप किसान के बारे में एक महत्यपुर्ण परिचर्चा लेकर के सामने में आए मैं समस्ति परिचर्चा ब्लॉक हुआ हो से आता हूं मेरा जो परिवार है बिल्कुल छोटे किसान है जी एलो तो उनके बेटा सोक से लिखते हैं वार्मी बनना चाहते हैं यानि जिस पेसे बार लोग जहां हैं उनके बच्चे डॉक्टर के बेटे डॉक्टर इंजियर के बेटे इंजिनियर टीचर के बेटे टीचर प्रोफेसर के बेटे प्रोफेसर लेकिन आप इससे भी किसान की देनिये इस्थिति का अनुमा लगा सकते हैं कि आज किसान के बेटे किसान बनना नहीं चाहते हैं हमें वहां तक जाना होगा देश को वहां तक जाना होगा कि जब परहे लिखे नौजवान, परहे लिखे चाहते हैं मेरे पिता जी, मेरे दादा जी किसान हैं वो गारी पर लिखेंगे किसान पूत्र और वो किसान बनने की और अग्रसा रहोंगे तब सही माहने में भारत का अभी कास होगा ये कि छे मैंने में क्या सरकार ने यूजना जो अभी किसान अंदोलन पर आंदोलन वोड़ा तो इस पर सरकार ने क्या देखा और अभी तक उसमें क्या करने की कोर्सिस की देखिए सिधा क्या वह सकता फिर पर रही है कि यह मात्र कि लंबी सरकार के बाद लोग उब गए थे हर वर्ग के लोग आसाहिन हो गए थे कई समस्याएं लोगों को घेर लिया था तो ऐसे इस हिती में बड़ी ताकत से कार्पोरेट घराने ने नारा दिया मोधी जी को सहयुग दिया पूरे देश में वो फैल गए उनकी सरकार बने सरकार बनने के बाद यह जो किसान आंदोलन आप देख रहे हैं यह देश में चल लहे बड़े आंदोलन का एक जहाकी भी था चात्र सरकार से परिसान रहा रोजगार को लेके नौजवान परिसान GSTC लेके तमाम कई परकार के कानून लगाने से ब्यवसाई वर्ग परिसान रहा बुधी जी वी वर्ग अरवन नक्सली बोलकर के परिसान रहा फिर इसी दौर में एक बड़े आंदोलन किसान की आंदोलन शुरू हुई निश्ची तोर पर जो पहले से फटे हाली किसान के मैं समस्तिपुर की बात करूं तो बाजार समीती 2006 से समस्तिपुर का बंद है मेरे पिताजी मेरे दादाजी अशे अपने परेक्ट बैसेश ने लेकर बजार समीति में बेचने आते और कई ग्रहक होते थे और वो ग्रहक शुचते थे कि इतना अधे सब्सक्राइब है अब जब किसान आंदोलन इन तमाम चीजों को लेकर किसान के खिलाप करे कानून और बनाए गए। पार जो खेती कर रहाएं थे, उनको हटाने की साजिस थी, कारपूरेट खेती को डेवलप करने की साजिस थी, जो MSP सरकार को देना पड़ता था, सरकार अपने को MSP से पीछे भाग रहे थे, आज सरसो तेल 200 रुपई मिल लगार लेकिन किसानों के सरसो और तोरी की कीमत नहीं बढ़ाई गई है उनकी कीमत वही है लेकिन जब किसान के हाथ से उनके उत्पाद ब्यवसाई बड़े ब्यवसाई या कार्पोरेट घराने के हाथ में जाते ही उसकी कीमत में जाखा हो जाता है इस परकार का जब कानून लाया गया तो किसान के कान खरे हुए कि अब जो भी मे करने की कोशिस कि या दूसरी सरकार रहती तो बात को मानती किसान के बाद को सुनती लेकिन यह हठधर्मी की सरकार है यह तना साहिप हासिवादी सरकार है यह घमंडी सरकार करकार रही तो सरकार एक जाल फिक रही है कि याप परचार टीविके माध्यम से अखवार के माध्यम से रही है कि मैं नगैं किसानों से बात करना चाहता हूं लेकिन आप देखिएगा कि वह फैसला पहले सुनाते हैं पुल मिलाके जो ठेट में कहता है, पंचैती मानेंगे, बात मानेंगे, लेकिन खुटा वहीं रहेगा, सरकार ये करती है, सरकार कहती है, कानून को होल्ड पर रख देते हैं, कानून को दो साल के लिए स्थगित कर देते हैं, लेकिन वो कानून हटाने, एक बात मैं ठेट, मैं पेसे से सिक्षक भी रहा हूँ, प्राइबेट सिक्षक, सपोज किजिए मेरे पास पांच गो लड़ू है, मैं आपको देना चाहता हूँ कि भाईया ये लड़ू ले लिजिए, आप कह रहे हैं कि हमें लड़ू की जरूरत नहीं है, आप अपने पास रख लेजिए, तो बु प्रातिनिधी सामिल थे, इसमें जो किसान के लिए ये जो तीन काले कानून बनाये गए, आप ये बताएए कि क्या किसान के कोई भी प्रातिनिधी सामिल हुआ, अभी किसान कानून की कोई जरूरी नहीं थी, पहले से ही किसान के लिए जितने कानून बने हुए हैं, जितने circular हैं उसी को लागू करने की ज़रूरत थी ये जान बुझकर ये वारता का ढूंक सरकार कर रही है कानून को कोट ने भी इनको कहा कि आप दो साल के लिए धाई साल के लिए कानून को अफोल्ड किजिए ये कानून जब कोट को लगा कि वाकई जो किसान के लिए बनाया गया है किसान ये कानून चाहना ही रहे हैं आज देख लिजिए यही कारण हुआ कि पहले भाजपा कही 400 गाउं में 500 पंचाइच में हम सभा करेंगे लेकिन जब उसके नेता जाने लगे तो किसान उनको खदेरने लगे उनके नेता को भागना परा भाजपा को कार्जकरम को रोकना पर गया किसान बिलकुल इस चीज को जहनने वाले वह मात्र वारता का दिखाबा कर रहे हैं वास्ताम में वारता वो नहीं करना चाहते हैं वे तीन कानून पर जिसमेय लगतार बहस हो रही है प्र अंदूलन पूने की बाथ हो रही है तीन कानून के स्चिप में आप पताएं गर सिसमें कानून जो किसान के उतपाद को पहले स्टौक करने का था कि मात्र इतना ही रख सकते हैं इससे ज़्यादा नहीं रख सकते हैं उस लिमीटेशन को हटा दीया गया अब किसान के जो उत्पाद है जो भी आदमी जो उसका च्छोटा सugg में करें सरकारी सर्कुलर के रुसार उसको पूरा से किसान को लोब देकर किसान को शुरू में लालस देकर कि 5 zł पैम आने पर छोटे छोटे-छोटे किसान केlar ऎलो seal को जोर करके बना जाएगा और उसमें कारपोरेड खेटी की जाएगी तो इसमें इस चीज भोगा तो सही हो सकता है कि जहां एक आध्में आप जेति होंगे बिहार में ही मिक्स क्रॉपिंग होती है एक ही खेत में आधे कठ्था एक कठ्था एक हर तरह दे चीज बोई जाते हैं उससे बहुत मात्रा में चीज नहीं निकल पाती है तो एक साथ अगर एक एकर, दो एकर, पाँच एकर में अगर खेती होती है, तो बहुत हो सकता है मात्रा किसान का GDP बढ़े, किसान का ग्रोथ बढ़े, ये तो सही चीज़ है ना, गलत क्या हो जा रहा है इसमें, देखिए इसको मैं अपने गाउं का आखो देखी बताना चाहत इसमें मैं गाउं में रहकर के देखता हूं कि लोग इतना जादा खाद खली दे करके, ऐसा ऐसा फसल जमीन को मात्र पांच साथ साल में इस तरह से निचोर देते हैं, कि बाद में वो जमीन फसल उगाने के लाइक नहीं राता है, कुछ जगह पर देखा गया, ख़बर आए कि कार्पोरेट खेती इसी ढंग से कि इतना साल का टिंडर कर दिया जाता है, कितना साल हमारे अंदर में रहेगा, वो मूल जो खाद पदार्थ उप जाने के बजाए, वो लोग आंकलन करते हैं कार्पोरेट घराने, कि हम क्या चीजी की खेती करें कि हमको जादा से जादा म मुनाफा मिले, वो मुनाफा के चकर में कार्पोरेट खेती की जाती है, आप देखियेगा, और उसी को रख करके, या कोल्डे स्टोर में फ्रीज करके, या जमा करके, बाद में बेचने के उद्दे से, इस परकार उनकी योजना बनाई जाती है, जिसमें अक्सर देखा गय कि फंसल के बजाए वो ज्यादा ब्यावसाई खेती को तरजीह देते हैं, और खेत को जम करके इस्तेमाल करते हैं, बाद में वो खेत, जी, बाद में वो खेत, इस्टेराइल हो जाते हैं, बंजर भूमी वो हो जाती है, उनको तो दस साल से मतलब है, यही दूसरा मुद्द किसान की हालत वही रहा, उल्टे कार्पोरेट जगण डेवलप करते गए, किसान की सी तो वही है, आप एक उदाहरन छोटा ले लिजिए, कोरना काल में भी देख लिजिए, आम आदमी की आमदनी समाप्त हो गई, जो गरीब तबका है, जो किसान है, जो मजदूर है, जो ब गया है, एक मिनट में एक घंटा कांदनी करोर हो रूपया दिखाया जा रहा है, तो यही कार्पोरेट घरते मतलब किसान ही? कि खेती पर जो किसान जो सबसीदी सरकार को देना पर रहा है खेती पर जो सरकार के लागाता रही है तो सरकार जो कार्पोरेट घराने को दे रही है तो उसको जनता के बीच में नहीं ला रही है लेकिन MSP के माध्यम से या खेती पर या खाद में कुछ सबसीदी पर सरकार दे तो किसान क्या होना चाहिए यह यह तो किसान असपस्ट कह रहे है कि हमें इस कानून की जरूरत नहीं है आप इस कानून को बिल्कुल हटा दिजिए कानून को रद कर दिजिए हमें जरूरी ही नहीं है तो आप जवर्दस्टी हमको कानून क्यों दे रहे हैं आप कानून को हटा दिजिए, लेकिन सरकार कह रहे हैं कि इसको हम होल्ड करेंगे, होल्ड पर रखेंगे, दो साल बाद लाएंगे, सरकार की ये पॉलिसी और किसान इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं, कि यदि इतना बरा आंदोलन हम लोगों ने सुरू किया, कोरना काल है, हम आपको भी तकलीफ है, कि हजारो हजार लोग डिली मारे जा रहे हैं, ये किसान अपना घरबार छोर करके डिली के सिमा पर डटे हुए हैं, लेकिन सरकार को भी सुनना चाहिए, कि जब किसान कालू नहीं चाहते हैं थी, फिर से माल लिजिए एक जो मुझे ये मेरा निजी मामला भी है मैं निजी अस्तर पर सुचता हूँ कि अगर सरकार को कोई कानून लाना है जैसे मंडेगा आया था जैसे खाद सुरक्षा कानून आया था तो सरकार इसमें सभी परकार के जन्त प्रति निधी को NPA में ले सेराय मसवरा ले करके और फिर इसके बारे में सरकार को लगे कि कोई कानून हमको लाना है ये कानून को रद कर दें और तमाम लोगों से देश सेराय मसवरा करके फिर से सरकार को कानून लाना चाहिए लेकिन इस कानून को मुझे लगता है कि रद करने में सरकार को कोई आपती नहीं होना चाहिए मैं एक बात वर आपके चैनल पर असपष्ट ये बताना चाहता हूँ. सरकार को डर है, कि वो 370 का मामला था, 308 का मामला था, तो यहे, सरकार इस प्रकार का जो भी फैसला लिजी, TST का मामला था, नोटबंदी का मामला था ये जो बरे-बरे मुद्धे सरकार के है सामने है सरकार इभिल्वेट की है मुल्यांकन की है कि यदि किर्सी कानून से हम पीछे हड़ते हैं तो हम पर एक दबाब रहेगा और वो दबाब में इनको जो करोरो करोरो रुख्या मैं समस्तिपूर के करु या राज़त की सरकार रही समस्तिपूर में आज तक कंग्रेस पार्टी की कारजाला नहीं बन पाई आज तक राज़त की कारजाला समस्तिपूर में नहीं बन पाई लेकिन मैंने देखा कि पूरे समस्तिपूर के धुरलक में भी जहां बास्तु भिहार है वहां भाजपा की करोरों रूप्या की लादस से कारजाला तयार हो गया जे तो मापी चाहते हैं तो ठीक है अच्छा ये पार बताइए जो जी तो बने अंति मैं इसमें पुरा कर दूं कि सरकार को जो कार्पोरेट घराना बैकिंग कर रही है जो बरे मात्रा में चंदा दे रही है सरकार को लगता है कि यदि हम इस कानून से पीछे लुटे तो कार्पोरेट घराने में में जो मेरा साक के सरकार जो चाहती है कर लिए अंति तो आपके बोलने का मत अब सरकार अगर किसान का मुद्दा है उसको बिखलिये मत उसको बोल देती कि खीक हम वापस लेते हैं तो 370 जैसे जो कानून आया है उसको वापस लेना पढ़ जाएगा ही बोलना चाड़े न आसन शिप में वापस लेना माने सरकार पर वापस को एक अंतिन फ्रतला हो जाएगा है कि लगातार इस पर सरकार पर दबा मिलेगा और दूसरी बात कि कारपुरेट घराने का सरकार पर से भी स्वास उठ जाएगा इस आंधोलर में कि महागरवन्दत की वह हिसा भी है केंद में कि विपक्स में है क्या जे आपके संगठन का आपके पाट अगर देखें यह तो मैंने शुरूवात में ही यह बात को था कि किसान आंधोलन या देश में किसी भी जो जाएग मांग को लेकर के चाहे किसान हो चात्र हो नाजवान हो क्रम चारी हैं बुधी जीबी हो जिनका आंधोलन शुरू होता है CPIML आंदोलन के पार्टी हैं हम जाइज मांग को लेकर के आंदोलन को साथ देते हैं चुकि किसान सबसे निविह तबका है सबसे परिसान तबका है इसलिए मेरी पार्टी CPIML लिब्रेशन भागपा माले लिब्रेशन जो सुरू से ही किसान आंदोलन आपको जानकारी है कि अखिल भारतिये किसान महासभाजों किसानों का एक बड़ा संगठन है बिहार में भी या देश के या पंजाब में हरियाना में राजस्तान में ये तमाम जगह पर हमारा ये संगठन है हम पहले भी किसान आंदोलन चलाते रहे हैं बड़ी मजबूती से ताजपुर समस्तिपुर के इलाके में भी हमारा किसान संगठन काफी ये स्टॉंग है हम यहाँ भी लड़ रहे हैं और दिल्ली में आंदोलन को हम लोग शुरुआती समय से हमारे पंजाब के रूल्दू सिंग हों या अखिल भारतिये किसान समनबे संगर समीती के महासज़िब कौमरे राजाराम जी हों उनके माध्यम से जो समनबे समीती में किसान आंदोलन में है तो लगातार हम लोग इस आंदोलन को सपोर्ट कर रहे हैं और इस आंदोलन को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि जब आप एक बहतर भारत बनाना चाहिएगा, जो आम आदमी तक भोजन किया बेवस्था देना चाहिएगा, एक मजबूत देश बनाना चाहिएगा, यहां लगभग अभी भी 77-78 परतीसत पुल मिला के अभी भी 75 परतीसत स से ऊपर जादा डिपेंडेंसी एग्री कल्चर पर है, फार्मिंग पर है, वैसी इस्थिती में हम लोग मूल तह काफी मजबूती से किसान आंदोलन को साथ देते रहे हैं, जब तक किसान आंदोलन चलेगा, हम दिल्ली के बॉडर पर किसान आंदोलन के साथ खरेंगे, यहा आज हम लोग दूसरा फेज इस देश करुणा का देख रहा है इस में फिर से अगर बात वोड़िये फिर से अंदोलन करने की तो कहीं ने कहीं किसानों के जान को निता नहीं देख रहे हैं अपने फैड़े के लिए उनकी जान की प्रवाल नहीं कर रहे हैं इस पर मैं आपसे संतुष्ट नहीं हूँ इस पर मेरा अलग राय है ये सरकार को सोचने के काम है हमारे भी सरकार हमारे भी प्रधान मंत्री आपके भी प्रधान मंत्री पूरे देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं ये मोदी जी को सोचना चाहिए कि कोरना जैसे में कोई परिबार को छोर करके अपने जान को दाव पर लगा करके हमारे यहां आंदोलन कर रहे हैं आंदोलन कारी से कैसे वारता किया जाए कैसे कानून को अस्थाकित किया जाए कानून को रद किया जाए यह सोचना सरकार की काम है हमें जरूर संबेदना है हमें इस बात की द ज़्यादा किसान की मौत हो गई है, ये दर्द हमको है, ऐसे भी तो किसान खित में मर रहा है, किसान तो ऐसे भी खित में मर रहा है, आत्महत्या किसान ऐसे भी कर रहा है, आप रिकॉर्ड देख लिजे कि आत्महत्या करने वालों में सबसे ज़्यादा तबकाई कौन लोग है सबसे ज़्यादा तबकाई किसान है चाहे केसी सी का मामला हो किसान लोन का मामला हो महादनी कर्ज का मामला हो आंधी पानी बरसा बाढ़ में किसान के फ़सल बरवाद हो जाने का मामला हो तमाम तरह से ये परेसान किसान ऐसे भी मर रहे हैं और ये कानून लागू हो जागा तो और वो पूरी तरह बरवाद हो जाएंगे पूरी तरह वो समापत हो जाएंगे इसलिए वो बेहतर है जब ऐसे हम मर रहे हैं तो चलो हम सरकार से कम से कम अलर करके मरें निश्टी तोर प करके किसान को आंदोलन कोरना संकट देखते हुए जरूर समाप्त कराने की पहल किया जाना चाहिए ये मेरा भी सरकार से यही मांग है है किसान अंदोलन को पुरे देश का साथ नहीं मिल रहा है आपने कुछ बोला के बिहार में विए हम लोगे शंगत्थन है लेकिन क्यों नहीं जा पार ऊदिहार उतर पर देश की राज़स्थान की किसान जम्मू के किसान ऑलो किसान आंदोलन को साथ मिल लहा है लोगों के या उस तबके की अपनी समस्याएं भी है रोज मर्रा का काम है आप जानते हैं किसान बरे पैमाने पर अजी हेलो हेलो तो आप मिरी बात सुन पारे की दिल्ली आंदोलन के समल्थन में बरे कॉपर 234 है और बीहार किसान ओक जाथ्था不好 समस्य अजि के हो हो या दूसरे majesty हो किसान का जत्था वहाँ गय है है हां ये बात सहि है कि मैंने कहा कि व्यातक किसान जिस तरह से पंजाब का कि कि यहां चुकि बिहार के किसान को पहले 2006 से इस पी बंध है बाने कुल मिला के जो बजार समीत यहां पहले से बंध है तो यहां के किसान पहले से ही परिसान है लाब हिंको नहीं मिला था लेकिन वहां तो बिलकुल किसानी यहां के किसान आप देखे किसानी से हटे भी हैं लेक तो यह नहीं है देश के बिभीन हिस्से से लोग जा भी रहे हैं और किसान आंदोलन के साथ भी है और उनके समर्थन में अपने अपने राज से अपने अपने जिला से पर इसके पंडिंग पर रहे हैं जी, जी, फंडिंग तो हम लोग समस्तीपूर में भी, हम लोग समस्तीपूर में बिहार में किसान के पास जा करके 100, 200, 500 रुपईया, 100 रुपईया, 10 रुपईया, 20 रुपईया, जो जितना दिया है, चंदा करके, हम लोग समस्तीपूर से भी कुछ चंदा, और बिहार से पर लगा हुआ है यह किसान की अंतिम लराई है करो और मरो के लराई है तो ऐसे ही सिती में किसान भी ब्यापक बड़े पैमाने पर हम लोगों ने समस्तिपुर में मुझ खोला और लोग कहा कि सुरेंद्र जी जब कभी जरूरत हुआ हमारे पास आईएगा हम चंदा देंगे जब हम दूसरा को खिलाते हैं देश को खिलाते हैं देश को भोजन देते हैं देश को पैसा देते हैं तो हम अपना किसान के अंदोलन में क्यों नहीं देंगे तो किसान के अंदोलन में पूरा किसान संगठन पहले से भी है और किसान संगठन है तो एक बात हमने कहा कि माले से जुरा हुआ जिस दिन किसान संगठन बहुते किसान आंदोलन कुल मिला करके बेहतर दिसा में जा रहा है और फिर कोर्ना घट रहा है लोगडाउन की स्थिती समाप्ति की ओर है तो आप देखिए 26 तारीक को जो काला दिबस मनाया गया है मुझे लगा कि पुरा वर्ल्ड में इसका रिकॉर्ड बन गया कि लाख हो लाख घर के लोग लॉगडाउन का पालन करते हुए मोधी सरकार के खिलाप काला जहंडा फाराया मने किसान सरकार का पुतला जलाया बहां पर सिर पर काली पटी बान करके घरेलू धरना दिया ये तो पूरे ये तो आंदोलन मातर भारत ये पूरे 20 विस आंदोलन को जान गया है और भारत में भी किसानों ने मुड बना लिया है राजियों ने मुड बना लिया है कि जोंईर लॉग डाउन समाब्त होता है म्ktor नहीं है तो फिर बरी संख्या में अभी तो वहां जाने से भी अभी मुझे जानकारी हुई एक किसान वहां पर थे उनसे हमारी बात हो रहे ती से उन्होंने बताया कि सुरेंजी हम लोगों ने अभी रोक रखा है अभी ज्यादा लोगों को आने की ज़रूरत नहीं है अभी हम लोग संकेती कार्जग्रम बॉर्डर पर कर रहे हैं कम संख्या में दूरी बना करके रह रहे हैं लॉगडाउन समात होता है इसके बाद 26 तार से हमारे हां से लोग गए हैं मैं लेकिन कश्चन हमारे मारे पार्टी के लोग वहां पर गए हैं एक बाति है पर वहां सुछ नईसी कारण से पारिवारी कारण शेते हैं समस्तिपूर में रहें इस बार जाएंगे 2020 में आप जाएंगे 2021 में हमको एकदम अन्यस्टित प्रूप से योजना बना हुआ है कि बरिस सेंख्या में यहां कि किसान अन्यता को साथ करके रिजर्वेशन करा करके और किसान आंदोलन में सीमा पर हमको जाने की योजना बनी हुई है अब जाएंगे ज़िए हम लोग लाइब से सब्सक्राइब करते हैं मेरा नाम अधित कुमार है जगास भारत कहें जगास भारत से जुरा हूआ हूँ हमारे साथ सुरेंद्र पर रशाथ सिंह हैं समस्तिपूर के निवासी हैं और भाट्पा माले के नेता हैं आपका इस अपनी पात रखी इसके लिए बहुत बहुत धनेवाद देना चाहता हूँ इस विकट समय में कोरना काल में आपके पास किसान का दर्थ है आपने किसान के दर्थ को मजबूती से उठाया है एक बार फिर आपको आपके चैनल को जो शुरोता हमारे साथ जुरे हुए थे उन धन्यवाद